तो हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे इस YouTube channel V for value में। आज हम बात करने वाले हैं ambuja cement के बारे में। बात करेंगे कंपनी के फंडामेंटल्स के बारे में, कंपनी के पास परफॉर्मेंस के बारे में और एट the end हम बात करेंगे कि खुद आईसीआईसीआई डायरेक्ट ने कंपनी के लिए किस प्रकार के टारगेट अनाउंस किए हैं। तो अगर आप ट्रेडर्स कंपनी में इन्वेस्टेड हैं या फिर इन्वेस्टमेंट करने के बारे में ज़रा भी सोच रहे हैं तो ये वीडियो काफ़ी इन्फॉर्मेटिव होने वाली है। इस वीडियो को लास्ट तक ज़रूर देखेगा। सो बिना टाइम वेस्ट करे चलिए दोस्तों वीडियो शुरू करते हैं। बट उससे पहले ऐसी वीडियोस रेगुलर बेसिस पे प्रोवाइड होने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन जरूर प्रेस करेगा ताकि आपको हमारी हर एक वीडियो की अपडेट सबसे पहले मिल सके। So let's move to the point. सबसे पहले हम बात करते हैं कंपनी के बारे में कि कंपनी आखिर करती क्या है। तो आप सबको पता होगा हमारे देश की one of the largest cement companies में से एक है जो कि लगभग 1993 से काम कर रही है और अभी के टाइम पे लगभग 80 से ज़्यादा कंट्रीज़ में इनकी प्रेजेंस है। तो अपने आप में कंपनी काफ़ी अच्छी तरीके से वर्क कर रही है। ओवरऑल अगर हम बात करें कंपनी के मार्केट कैप की तो लगभग 103 करोड़ का मार्केट कैप है। बात करें PE ratio की तो 56 का है, क्योंकि इंडस्ट्री के लेवल से डबल देखने को मिल रहा है। इसके पीछे रीज़न ये है कि कंपनी अपने आप में एक मार्केट लीडर बिलोंग करती है। तो यहाँ पे आपको PE ratio हाई देखने को मिल सकता है। जिनको नहीं पता PE ratio क्या है, मैंने दो मिनट की डेडिकेटेड वीडियो बनाई है। इस वीडियो के बाद आप डिस्क्रिप्शन में दिए गए लिंक के थ्रू उस वीडियो को भी देख सकते हैं। जानते हैं आरओसी के बारे में तो बाईस का है, आरओई की बात करें तो वो इलेवन का है। कंपनी का ओपीएम मार्जिन यहाँ पे देखने को मिल रहा है थर्टीन का। कंपनी के ऊपर टोटल डेब्ट देखने को मिल रहा है लगभग चार सौ पचहत्तर करोड़ का। पर एनम जो कंपनी नेट प्रॉफिट अर्न करते हुए लगभग तीन हज़ार सात सौ इकहत्तर करोड़। इसके अलावा कंपनी का लगभग तीन हज़ार करोड़ का फ्री कैश फ्लो भी है। तो ओवरऑल आप कंपनी को डेट फ्री भी कंसिडर कर सकते हैं। बात करें डेप्ट इक्विटी रेशियो की तो पॉइंट जीरो टू का देखने को मिल रहा है और साथ ही साथ कंपनी का काफ़ी अच्छा कैश फ्लो भी है और कैश इक्विवेलेंट्स भी पड़ा है लगभग साढ़े आठ हज़ार करोड़ का। तो आप कंपनी को काइंड ऑफ कैश रिच भी कंसिडर कर सकते हैं। बात करें डिविडेंड यील्ड की तो वो लगभग कंपनी डेढ़ परसेंट का दे रही है आज के टाइम पे, जो कि ठीक ठाक माना जाता है लॉन्ग टर्म इन्वेस्टमेंट के लिए। Then जानते हैं कंपनी के क्वार्टर रिजल्ट के ऊपर। तो यहाँ पे आप देख पा रहे कंपनी ने सितंबर क्वार्टर में लगभग सात हज़ार करोड़ की सेल्स करी है। इसके अलावा नेट प्रॉफिट की बात करें तो वो कंपनी का काफ़ी ज़्यादा डाउन गया है, ऑलमोस्ट 51%। इसके पीछे का जो मेन रीज़न है वो है कंपनी का यहाँ पे ओपीएम मार्जिन। आप सबको पता है ड्यू टू मैनी रीजंस अभी के टाइम पे कंपनी के ओपीएम मार्जिन घटे हैं। इसी वजह से सीमेंट सेक्टर और मेटल सेक्टर दोनों की ही स्टॉक प्राइस काफ़ी ज़्यादा डिस्काउंट पे आज के टाइम पे ट्रेड हो रहे हैं। और आप जैसे कि देख पा रहे हैं सितंबर का यहाँ पे क्वार्टर में पिछले साल के क्वार्टर से काफ़ी ज़्यादा डाउन ट्रेंड है और साथ ही साथ पिछले साल के सितंबर से भी कंपेयर करें तो भी काफ़ी ज़्यादा डाउन ट्रेंड देखने को मिल रहा है। तो ओवरऑल आप कह सकते हैं कंपनी का क्वार्टर रिजल्ट काफ़ी ज़्यादा ख़राब आया है, जिसका असर हमें आने वाले कुछ ट्रेडिंग सेक्शन में और देखने को मिल सकता है। तो ये काफ़ी अच्छी गोल्डन अपॉर्चुनिटी हो सकती है स्टॉक को अपने पोर्टफोलियो में जगह देने के लिए। Then बात करें कंपनी के फोरकास्ट को लेके तो out of 38 analyst almost 45% analyst ये कहते हैं कि आपको स्टॉक को अपने पोर्टफोलियो में जगह देनी चाहिए। Then at the end हम बात करते हैं कि कंपनी से हम किस प्रकार के टारगेट एक्सपेक्ट कर सकते हैं। तो यहाँ पे आप देख पा रहेंगे लास्ट वन ईयर का अगर मैं चार्ट पैटर्न दिखाऊं आपको तो ऑलमोस्ट स्टॉक ने 35% का रिटर्न दिया है, जो कि काफ़ी अच्छा डिसेंट सा रिटर्न है कंपनी के स्टॉक को देखते हुए। बात करें आने वाले टाइम पे हम कंपनी से किस प्रकार के टारगेट एक्सपेक्ट कर सकते हैं तो आप इसे बाय कर सकते हैं समवेयर अराउंड 527 और उससे नीचे में। टारगेट जो दिया गया है वह लगभग 610 का।
टाइम ड्यूरेशन जो रहेगा वो रहेगा मिनिमम वन ईयर्स का। टोटल रिटर्न जो आप इसमें कमा सकते हैं वो है फिफ्टीन परसेंट। स्टॉप लॉस का ध्यान रखिएगा वो रहेगा आठ सौ छियासी का। आशा करूँगा वीडियो और वीडियो की इन्फॉर्मेशन दोस्तों आपको पसंद आई होगी। जल्दी मिलते हैं ऐसी एक और नई वीडियो के साथ। तब तक के लिए अगर आपके पास थोड़ा सा और समय इन्वेस्टमेंट को देने के लिए तो मेरे टॉप फाइव सौ रुपये से कम वाली डेट फ्री स्टॉक्स वाली वीडियो आप जरूर देखेगा, जो कि लॉन्ग टर्म में आपको एक काफ़ी अच्छे रिटर्न्स कमा के देने का पोटेंशियल रखते हैं। सो जल्दी मिलते हैं ऐसी एक और नई वीडियो के साथ। तब तक के लिए stay safe and good bye. Thank you दोस्तों।